शार्दस कॉर्णर में आप सबका स्वागत है दोस्तो देखिए प्रकिर्ति आज किस तरह युगादी सेलिब्रेट कर रही है पूरा पेड फूलों से भर चुका है जगे जगे फल फूल लद चुके हैं जो पेड इतने महीने पहले सूखे थे एकदम से हरे भरे हो गई है दे और हम भी उसे सलिब्रेट कर रहे हैं देखे किस तरह एक एक डाली फलों से लदी हुई है तो इसे कहते हैं नेचर नेचर सलिब्रेशन जस तरह इंसान अपने हर तिहार को मनाता है ये जो नेचर है पेड पौदे ये नैचरल तरीके से अपना सलिब्रेशन करते हैं दो आं मज़ा आ गया, कितना अच्छा लगता है ना, अपने हातों से तोड़ते हुए, तो ये ले चलती हुए, मैं आपको अपने किचन में, ये दुपैर को मैंने खाने में बनाए थे, वड़े, उड़त डाल के वड़े, तो ये मैंने होल करके बना दिये, वैसे कुछ लोग बिना होल के भी बनाते हैं, लेकिन मुझे इस तरह के बड़े बहुत पसंद है, तो मिरा आज पूरा दिन बहुत हेक्टिक राज, सुबे से मैं बिजी रही, सफाई, बूजा, और ये खाना बनाना, बहुत सारी चीज़ें बनाई, तो बीच में मुझे वीडियो बनाने का टाइम ही नहीं मिला, बट थोड़ी वो जो वीडियोस मैंने ली थी, उसके कुछ गिलिम्स अब के लिए मैं दे देती हूँ, देख लीजेगा, और अगर आपको अच्छा लगए, तो प्लीज कमेंट जरू किजेगा, तो मैंने काफी सारी चीज़े बनाई आज, तो ये मेरे वड़े हो गए, तयार, तो ऐसे मैंने दो तिन बार में बहुत सारे तल लिए, अभी शाम को भी कुछ तलने बाकी हैं, तो चले आपको मैं अपनी प्लेट दिखाती हूँ, ये मैंने बनान अलिफ्यानी केले के पत्ते पर ये खाना परोसा था, आज हमने इसी पर खाना खाया, तो ये देखिए, पहला है मौंग दाल का, इसको बोलते हैं कौसंबरी, और ये बीन्स की सबजी, और जो नेक्स्ट है, इसको बोलते हैं कालोली, ये फूल गोबी, कैपसिकम, काला चनो और आलू से बना था, और ये वड़े बनाए थे मैंने उड़त दाल के, ये दाल चावल वबबट सारू, और ये वबबटू, करणा में वबबटू बोलते हैं, घी के साथ बहुत टेस्टी बने, और ये हैं मैंगो राइस, यानि माविन काई चित्रा ना, तो हर चीज बहुत ही स्पेशल बनी, बहुत टेस्टी बनी, और ये खाने के से पहले नमग भी परोसा जाता है, तो ये पूरी प्लेट मेरी है, इसे मैंने खाया है, तो पूरा अच्छे से सेलिब्रेट हुआ, गेस्ट भी आये थे खाने के लिए, ये है मैंगो राइस के लिए गुज्जू, तो ये कुछ जादा बना दिया था मैंने, तो इसको कुछ दिन रखकर हम खा सकते हैं, तो इसको चावल के साथ मिक्स करके खाया जाता है, ये स्पेशल है, आज के दिन के लिए सब के घर ये बनता है, अलग-अलग तरह से बनाते हैं, तो भगवान आपके सारी मनो कामनाई पूरी करें, तो आज का मेरा ये दिन भी बहुत अच्छा से गुजर गया, बिना किसी प्राबलम के, भगवान आपके सारी मनो कामनाई प दोस्तों ये हैं युगादी पचली अब तो वैसे ये खतम हो गया थोड़ा ही बचा है लेकिन फिर भी मैं आपको दिखा देती हूं ये स्पेशल है आज के दिन का तो ये हर घर में बनाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हेल्थ के उससे बहुत ही इंपॉर्टन्ट है ये सेहत के लिए काफी अच्छा है इसमें नेम के पते उसके फूल इमनी का रस गुड पानी ये सब चिसे मिलाकर इसको बनाया जाता है और सब इ अपने केचन का एक कॉर्णर पर दिखा देती हूं जो कि मेरे लिए बहुत ही फेवरेट है ये देखिए मैने फिस्टिव मोड में अपने केचन से मैच करते हुए मैट डाल दिये है तब पिंक कलर हाइलाइट हुआ है ये एंट्रेंस और ये आगे चलते ही और एक मैट और सबसे क्यूट जो मेरा फेवरेट है वो है ये वाटर फिल्टर और ये जो साइड की दिवारेस पर मैंने एक पेंटिंग लगाई हुए जिसमें एक सुन्दर सी औरत मक्खा निकाल रही है तो गाउं की सिन्री है ऐसा हमें देखनी को कहा मिलता है तो मैंने इसको अ अपने किचन का जो कलर है पिंक को हाइलाट करने के लिए मैंने ये फूल लगाए है तो इसे ये जो कॉर्नर है किचन का बहुत सुन्दर लगता है वैसे मैंने पहले से ऐसे लगा रख है मुझे घर में आई वे एक साल होने वाला है तो मैंने इसको तबसे संभाल के लगाय हुआ है तो डिफ्रेंट है कोई और ऐसे नहीं करता है तो मुझे अच्छा लगता है काफी खूबसुरत भी लग रहा है तो इसके साइड में उसको भी मैंने उस वाल को सजा दिया है दो रेल प्लांट्स हैं जो आप देख सकते हैं साइड में यह उपर मैच करता हूँ वाइट और पिंक कलर और यह पिंक फ्लावर्स तो सब इसके बहुत प्रेस करते हैं काफी अच्छा लगता है तो यह दिवार पर मैंने यह कमांड हूक लगा दिये हैं तो उन पर यह छोटे-छोटे गंबलों में इनको मैं लगाती हूं पॉर्ट च करना होता है हफ्ते-दस दिन में एक बार या पंद्रा दिन में इक बार इनको मैं चेंज करती हूं है और यह साइड में यह मैंने कुछ मणी प्लांट के पत्ते लगाए हूए है यह मेरा गोलू और यह मोलू और बिचारा भार उठाता है न इसलिए लेटा रहता है ये भी काफी क्यूट है मेरे फेवरिट है इनका भी में प्लेस थोड़ा थोड़ा चेंज करती रहती हूं कभी इधर कभी उधर तबस आज के लिए इतना ही अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तिसे लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले फिर भीरते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू